HELLO FRIENDS WELCOME TO OUR YouTube CHANNEL TAIYARI EXAMKI। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10th Geography भूगोल से कृषि है, यहाँ पे इकाई दो है। ओके, परीक्षा उपयोगी vvi Notes जो कि आप लोग के लिए NCERT book से है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हम यहाँ पे आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, शुष्क कृषि किसे कहते हैं? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, वर्षा की सहायता से विकसित कृषि प्रणाली को शुष्क कृषि यानी कि ड्राई एग्रीकल्चर कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है, सस्य गहनता क्या है? तो उत्तर हो जाएगा, एक ही कृषि वर्ष में एक ही भूमि में एक से अधिकाधिक फसलों को उगाकर कुल उत्पादन में वृद्धि करने की क्रिया को सस्य गहनता कहते हैं। यहाँ पे उगा लिखा हुआ है, ओके, यहाँ पे उगा लिखा हुआ है, उगाकर। आगे हम लोग चलते हैं थ्री पे, सस्य गहनता की दृष्टि से भारत का कौन सा राज्य अग्रणी है? कौन सा राज्य सबसे आगे है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे पंजाब। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब देखिए यहाँ पे फोर है, सस्य गहनता को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो पहला है सिंचाई, दूसरा है उर्वरक, तीसरा है उन्नत बीज, फोर है यहाँ पे यंत्रीकरण, फाइव है कीटनाशक, सिक्स है कृषि उत्पादों का उचित मूल्य सस्य गहनता को प्रभावित करने वाले कारक हैं। अब देखिए यहाँ पे फाइव है क्वेश्चन नंबर, निवेश उपयोग किसे कहते हैं? तो उत्तर हो जाएगा पूंजी लगाकर सिंचाई, खाद, उन्नत बीज, मशीन आदि का उपयोग करना निवेश उपयोग कहलाता है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, पचहत्तर सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में होने वाली कृषि को क्या कहा जाता है? तो उत्तर हो जाएगा शुष्क भूमि। देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं हम लोग। पचहत्तर सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र में होने वाली कृषि को क्या कहा जाता है? तो ध्यान देंगे, आर्द्र भूमि कृषि कहा जाता है। पचहत्तर सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र में होने वाली कृषि को आर्द्र भूमि कृषि कहा जाता है। ये आपको ऑब्जेक्टिव में देखने को मिल सकता है।
देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट क्या है। उत्तर पूर्वी राज्य असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड में प्रारंभिक जीविका कृषि को क्या कहते हैं? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे झूम। ओके, अब देखिए हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। मणिपुर में पामलू तथा छत्तीसगढ़ के बक्सर जिले तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में इसे दीपा कहा जाता है। ओके, तो किसे कहा जाता है? तो झूम कृषि को। मणिपुर में पामलू कहा जाता है, छत्तीसगढ़ के बक्सर जिले तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में इसे दीपा कहा जाता है, झूम खेती को, झूम कृषि को। अब देखिए यहाँ पे टेन है, रोपण कृषि की एक प्रकार की, रोपण कृषि भी एक प्रकार की व्यापारिक कृषि है। ध्यान देंगे, रोपण कृषि एक प्रकार का व्यापारिक कृषि कहलाता है। इलेवन है यहाँ पे, भारत के राज्यों में उपजाया जाने वाला मुख्य फसल, ये जो चाय है वो असम में प्रसिद्ध है, कॉफ़ी दार्जिलिंग में और कर्नाटक में रबड़। याद रखेंगे आप लोग, ऑब्जेक्टिव में ये सभी क्वेश्चन आता है। चाय असम किसके लिए प्रसिद्ध है? तो चाय के लिए। दार्जिलिंग किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कॉफ़ी के लिए। रबड़ का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होता है? तो कर्नाटक में। इस तरह का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है, आपके पास चार ऑप्शन होते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आता है, रबी फसल किसे कहते हैं, उदाहरण के साथ बतावें। ये आपको लघु उत्तरीय प्रश्न में देखने को मिल जाएगा ये क्वेश्चन, जो कि दो नंबर का होता है। तो उत्तर हो जाएगा, रबी फसल को जाड़े के महीने में अक्टूबर से दिसंबर के मध्य बोया जाता है और ग्रीक और सॉरी यहाँ पे ग्रीष्म होगा, ओके यहाँ पे ग्रीष्म होगा और ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून, ग्रीष्म होगा यहाँ पे, ध्यान देंगे आप लोग, ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून के मध्य काटी जाने वाली फसल रबी फसल कहलाता है, जैसे गेहूं, जौ, चना, मटर, मसूर, सरसों आदि। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है, खरीफ फसल किसे कहते हैं, उदाहरण दें। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, खरीफ फसल भारत में वर्षा ऋतु में बोई जाती है और सितंबर अक्टूबर में काट ली जाने वाली फसल को खरीफ फसल कहते हैं, जैसे धान, चावल आदि। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, जायद फसल किसे कहते हैं, उदाहरण दें। तो उत्तर हो जाएगा, खरीफ और रबी फसल के बीच ग्रीष्म ऋतु में जो फसल लगाई जाती है उसे जायद या गर्मा फसल कहते हैं, जैसे धान, मकई, सब्जियां, खीरा, ककड़ी, भिंडी, तरबूज आदि। अब देखिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे, क्या है, भारत का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक राज्य कौन है? तो ध्यान देंगे, इसका उत्तर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, किस मोटे, यहाँ पे मोटे लिखा हुआ है, किस मोटे अनाज में प्रचुर मात्रा में लोहा, कैल्शियम, सूक्ष्म पोषक और भूसी मिलती है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे रागी में। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन आता है, ज्वार का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य भारत में कौन है? तो उत्तर हो जाएगा महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर एटीन है यहाँ पे, निर्धन लोगों के लिए एवं एवं पशुओं का प्रमुख आहार क्या है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बाजरा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे चलते हैं, रागी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो उत्तर हो जाएगा कर्नाटक। ध्यान देंगे आप लोग, याद करते चलेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है यहाँ पे, किस प्रकार के मोटे अनाज में ग्लूकोज तथा मंड होता है? तो उत्तर हो जाएगा मकई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आता है हमारे पास, हमारे भोजन में प्रोटीन का मुख्य स्रोत क्या है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे दाल। ओके, अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, किस देश को गन्ने की जन्मभूमि कहा जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो उत्तर हो जाएगा भारत, यानी कि हमारा इंडिया। ट्वेंटी थ्री आ गया है यहाँ पे, पूरे विश्व में भारत किस फसल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे तिलहन। ट्वेंटी फोर आता है यहाँ पे, भारत का विश्व में मूंगफली के उत्पादक में कौन सा स्थान रखता है? तो उत्तर हो जाएगा दूसरा स्थान। ओके, ट्वेंटी फाइव है यहाँ पे, चाय पीने से हमें ताजगी महसूस होती है क्यों? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ओके, तो इसका उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि इसमें थीन नामक एक पदार्थ होता है जिसके कारण इसे पीने से हल्की ताजगी महसूस होती है। आप लोग अपने फैमिली से पूछ के देख देखिएगा, शायद उनको पता हो या ना हो। अगर नहीं होगा तो बता दीजिएगा, और पता होगा तो ठीक है। देखते हैं ज़्यादा लोग बिजनेसमैन जो होते हैं, जो बहुत ज़्यादा काम करते हैं, मॉर्निंग से लेकर इवनिंग तक, उन्हें चाय पीना बहुत ही पसंद होता है, क्योंकि चाय पीने से हल्का ताजगी महसूस होता है, थोड़ा थोड़ा अच्छा फील होता है। ओके, अब देखिए यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स पे चलते हैं हम लोग। कौन सा फसल के उत्पादन में भारत विश्व में दूसरा है तथा खपत में यह विश्व का सबसे बड़ा देश है? उत्तर हो जाएगा यहाँ पे चाय। ट्वेंटी सेवन आता है यहाँ पे, भारत में कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे कर्नाटक।
आइए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पे। भारत में लगभग सभी कॉफ़ी दक्षिण भारत में उगाया जाता है। ट्वेंटी नाइन आ गया है यहाँ पे। कॉफ़ी की तीन प्रमुख किस्में कौन कौन से हैं? ध्यान देंगे, पहला है अरेबिका, दूसरा है लिबेरिका और तीसरा है रोबस्ता। ओके, अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी है। भारत में उत्तम किस्म की अरेबिका कॉफ़ी उपजाई जाती है, जिसकी पूरे विश्व में, पूरे विश्व में मांग है। भारत में यह आरंभ में यमन से लाया गया था और बाबा बुदन की पहाड़ी पर लगाया गया। ओके, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, किस फसल के उत्पादक में भारत विश्व में अग्रणी है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे आम। अब देखिए यहाँ पे थर्टी टू आता है, भारत के राज्यों में होने वाली मुख्य फसलें हैं। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, बिहार, इतना में आम होता है। और आगे चलते हैं हम लोग तो हमें पता चलता है बिहार और उत्तर प्रदेश में लीची होता है, मेघालय में अनानास होता है, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र में अंगूर होता है और हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में सेब, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, नाशपाती और यहाँ पे खुबानी है एक, और अखरोट के लिए प्रसिद्ध है। देखिए यहाँ पे थर्टी थ्री है, भारत विश्व में काजू का सबसे बड़ा निर्यातक देश है। ओके, यानी कि निर्यात करता है, अपने देश से दूसरे देश में भेजता है। देखिए थर्टी फोर है यहाँ पे, भारत के चार प्रमुख रेशेदार फसलों के नाम लिखें, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो उत्तर हो जाएगा पहला में कपास, दूसरा है जूट, तीसरा है सन और चौथा है यहाँ पे प्राकृतिक रेशम। थर्टी फाइव है यहाँ पे, कपास को किस देश का मूल स्थान माना जाता है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे भारत। थर्टी सिक्स है यहाँ पे, भारत की दूसरी महत्वपूर्ण रेशेदार फसल है कौन है? तो जूट। इसे सुनहरा रेशा यानी कि गोल्डन फाइबर भी कहते हैं। तो आपको ये तीनों याद रखनी है कि भारत की दूसरी महत्वपूर्ण रेशेदार फसल जूट है, इसे सुनहरा रेशा भी कहते हैं और इसे इंग्लिश में गोल्डन फाइबर भी कहते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको कोई एक पूछ सकता है या ये भी ऑप्शन में रह सकता है। ओके, ये दोनों नहीं रह सकता या एक भी रह सकता है, तो आपको तीनों याद रखना है कि जूट को सुनहरा रेशा भी कहते हैं और गोल्डन फाइबर भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है यहाँ पे, वैश्वीकरण का क्या अर्थ है? बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ही घुमाता है, तो ध्यान देंगे आप लोग।
वैश्वीकरण का अर्थ है देश की अर्थव्यवस्था का विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जुड़ना। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन आता है, एफ सी आई का पूर्ण रूप क्या होता है? तो उत्तर हो जाएगा एफ से फूड, सी से हो जाएगा कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। ओके, आइए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे। उपभोक्ताओं को दो वर्गों में बांटा गया है, जो कि पहला है यहाँ पे गरीबी रेखा से नीचे, इसे बिलो पॉवर्टी लाइन कहते हैं, इसे शॉर्ट में बीपीएल के नाम से जाना जाता है। और दूसरा है यहाँ पे गरीबी रेखा से ऊपर, इसे एबव पॉवर्टी लाइन कहते हैं, यानी कि एपीएल इसे शॉर्ट में कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, वर्धन काल को परिभाषित करें। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे फसल के बोने, बढ़ने और पकड़ने के लिए उपयुक्त मौसम वाला समय वर्धन काल कहलाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन आता है यहाँ पे, रोपण कृषि किसे कहते हैं? तो उत्तर हो जाएगा बड़ी बड़ी आर्थिक इकाइयों में व्यापारिक उत्पादन के लिए एक या एक से अधिक किस्म के पौधों के रोपण की पद्धति को रोपण कृषि कहते हैं। देखिए फोर्टी टू है जो कि लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर में। हरित क्रांति क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है एग्जाम के दृष्टिकोण से, तो इसे आप लोग ध्यान से देखेंगे। तो उत्तर हो जाएगा हमारे देश की कृषि में क्रांतिकारी विकास, इसमें मुख्यतः नए बीजों, खादों और उर्वरकों का प्रयोग तथा सुनिश्चित जलापूर्ति की व्यवस्था के फलस्वरूप कुछ अनाजों की उपज में अधिक वृद्धि हुई है। तो इसे ही हरित क्रांति कहते हैं, यानी कि ग्रीन रिवोल्यूशन। ओके, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको लगे नहीं ये मेरे लिए हेल्पफुल है तो मैं और ही ऐसे वीडियोज़ लाते रहती हूँ। और क्लास टेंथ का सोशल साइंस ऑल सब्जेक्ट का वीडियो बन चुका है vvi question के साथ, एंड हिंदी का भी बन चुका है, और अभी ये vvi question चल रहा है Geography का। तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, या आप लोग हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी विजिट कर सकते हैं। Thanks for watching.